नमस्कार, स्वागत करते हैं आज की बड़ी और mukhya samachar के इस वीडियो में। दिन भर की छोटी और बड़ी सभी खबरों को लेकर के आपके बीच एक बार फिर से हाजिर हो चुके हैं। दरअसल आपको बता देते हैं कि तेजस्वी यादव बिहार में लगातार जातीय जनगणना की मांग कर रहे हैं और इस पर पक्ष और विपक्ष की दोनों सहमति मिल गई है, लेकिन बीजेपी की सहमति ना मिलने के कारण तेजस्वी यादव बिहार के सड़कों पर उतरेंगे। पूरी खबर पांच मिनट के अंदर विस्तार से। साथ ही साथ क्या नीतीश कुमार बीजेपी से अलग हो जाएंगे? नीतीश कुमार एकजुट हो जाएंगे एनडीए से? नीतीश कुमार की पार्टी जेडीयू क्या प्रधानमंत्री मोदी से जातीय जनगणना के बात को लेकर मांग करेगी और बात को नहीं मानने पर एकजुट हो जाएंगे? पूरी खबर विस्तार से महज पांच मिनट के अंदर विस्तार से बताया जाएगा। साथ ही साथ आज की बड़ी खबर के अंदर बात करेंगे बिहार के अंदर। जी हां, बिहार में लगातार पंचायत चुनाव की कवायद शुरू हो गई है। बिहार के पंचायत चुनाव कराए जाने को लेकर लगातार प्रयास किए जा रहे हैं और इसी बीच आने वाली बड़ी खबरों ने सबको चौंका कर रख दिया। पूरी खबर पांच मिनट के अंदर। सरसों ऑयल के नाम पर पाम ऑयल सस्ते और कम कीमत पर दिए जा रहे हैं। डॉक्टरों ने बताया कि इस कीमत के कम कीमत वाले सरसों ऑयल खाने से बहुत ही जल्दी आप कैंसर के पीड़ित हो सकते हैं, इसीलिए आप सरसों ऑयल, जी हाँ, शुद्ध सरसों ऑयल ही खाएं। इसकी जानकारी साफ तौर पर डॉक्टरों के द्वारा दी गई। पूरी खबर बताई जाएगी। साथ ही साथ कोविड नाइन्टीन की वैक्सीनेशन के लिए मिलने वाली वैक्सीन की डोज की अब मांग तेज हो गई है। बिहार के अंदर वैक्सीनों की कम मिलने की आपको बता दें कि कमियों के कारण मजदूर वर्ग के लोगों को भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। सरकार ने यह अपील की है कि जल्दी से जल्दी लोगों को कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन दी जाए। चिराग पासवान ने कहा कि मन की बात करते हैं प्रधानमंत्री और हमारे मुख्यमंत्री भी पीएम मेटल के हैं, यानी पीएम बनने के चाहत रखते हैं, या चाहत तो पहले से ही है नीतीश कुमार की। क्या कुछ कहा चिराग पासवान ने आपको विस्तार से इस खबर के अंदर बताया जाएगा, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। पप्पू यादव ने साफ तौर पे यहां अब बिहार के अंदर रिहाई की मांग की आवाज को तेज कर दिया है। दरअसल आपको बता दें, जाप प्रमुख पप्पू यादव की गिरफ्तारी के बाद में अब मांग को तेज कर दिया गया है। पूरी खबर पांच मिनट के अंदर बताई जाएगी। उत्तर प्रदेश में किसकी चमकेगी किस्मत? क्या योगी आदित्यनाथ ने पांच सालों में उत्तर प्रदेश को उत्तम प्रदेश बनाने का कार्य किया या फिर उत्तर प्रदेश को जी हां गिराने का काम किया? यह तमाम खबरें आपको बताई जाएगी। कौन बनेगा मुख्यमंत्री, क्या कहती है जनता का राय, आपको विस्तार से पांच मिनट के अंदर बताया जाएगा। साथ ही साथ आज की बड़ी खबर के अंदर बात करेंगे देश के अंदर सड़कों के चौड़ीकरण के लिए सरकार ने नया बजट पेश कर दिया है। सरकार के नए बजट पेश किए जाने के बाद में सड़कों के चौड़ीकरण का काम तेज कर दिया गया। अब तमाम राज्यों के सड़कों का काम, चौड़ीकरण का काम तेजी से किया जाएगा। पशु पालने वाले लोगों को आपको बता देते बड़ी खुशखबरी, पशु शेड यानी पशु छैकर इन पशु शेड के नाम से योजना चलाई जा रही है। अगर आपको पशु शेड नहीं मिला है तो इसके लिए आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ संपूर्ण शराबबंदी कानून के बावजूद भी बिहार के अंदर नहीं थम रहा अवैध कारोबारियों का कारोबार। लंबे और मोटे पैमाने पर किया जा रहा है अवैध कारोबार। तो इस बड़ी खबर के बारे में आपको विस्तार से बताया जाएगा। साथ ही साथ आपको बता दें कि जीतन राम मांझी ने एक बड़ी बात कह दी है और जीतन राम मांझी के बयान के बाद में लगता है कि क्या एनडीए टूट जाएगा, क्योंकि एक तरफ लगातार जातीय जनगणना की मांग हो रही है, तो अब तमाम प्रकार के पक्ष और विपक्ष एक हो गया है। पूरी खबर बताई जाएगी। प्रधानमंत्री आवास का पैसा अगर आपको नहीं मिला तो अब आपके भी खातों में प्रधानमंत्री आवास का पैसा आना तेज हो गया है। प्रधानमंत्री आवास के लंबे समय से पैसे पेंडिंग में थे, जिसे एक बार फिर से जारी कर दिया गया है और काफी लोगों को इसके पैसे मिल भी रहे हैं। सभी खबरों को लगातार विस्तार से बताएंगे। उससे पहले वीडियो को अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, अगर आपने शेयर नहीं किया तो शेयर जरूर कर दीजिए। और साथ ही साथ फ्यूचर में, भविष्य में अगर आप ऐसे ही बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों को देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। शुरुआत करते हैं आज की बड़ी खबर से। तेजस्वी यादव ने जातीय जनगणना की मांग, आरक्षण के अंदर छूट समेत कई प्रकार की मांगों को तेज कर दिया है और जातीय जनगणना के ऊपर पक्ष और विपक्ष की मुलाकात भी हो गई है। यानी तेजस्वी यादव की मुलाकात और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की मुलाकात भी हुई है और जातीय जनगणना पर दोनों पार्टियों की सहमति के बाद में अब पार्टी ने यह फैसला लिया है, बिहार की सरकार ने यह फैसला लिया है कि बिहार में जातीय जनगणना जरूर करानी चाहिए। हालांकि जातीय जनगणना क्या है, किस तरीके से इसका किसको फायदा मिलेगा, किसको नुकसान होगा, यह आपको विस्तार से बताएंगे। उससे पहले आपको बता देते हैं कि आज राजद की ओर से जातीय जनगणना को लेकर बड़ी जानकारी दी गई। राजद ने साफ तौर पर कहा कि जातीय जनगणना एक बड़े पैमाने पर की जाएगी और इसीलिए जातीय जनगणना को लेकर अब राजद सात तारीख को, आगामी सात अगस्त को सड़कों पर उतरेगी। सड़कों पर उतरकर अपनी बातों को बड़े ही नम्रता के साथ सरकार से अपील करेगी। हालांकि बिहार की सरकार ने जातीय जनगणना के ऊपर अपनी मोहर लगा दी है। जातीय जनगणना के ऊपर किसी की मोहर नहीं लगी है तो वह है बीजेपी के लोग। भारतीय जनता पार्टी ने जातीय जनगणना के ऊपर अभी कुछ भी बोलने से रुक रही है। लेकिन जातीय जनगणना क्या बिहार में होना चाहिए, आप इसके बारे में कमेंट करके जरूर जानकारी दे सकते हैं। और अगर आपको लगता है कि तेजस्वी यादव एक बिहार के अच्छे छवि के नेता हैं और बिहार में मुख्यमंत्री बनने से काफी फायदा बिहार को पहुंच सकता है, तो इस वीडियो को लाइक कर और चैनल को सब्सक्राइब कर अपना समर्थन दर्ज करिएगा, ताकि हमें मालूम चल सके कि कितने स्तर पर लोग तेजस्वी यादव को मुख्यमंत्री बनना देखना चाहते हैं। साथ ही साथ आपको बताते हैं कि तेजस्वी यादव बिहार के अंदर और बिहार के बाहर जिस तरीके से अपनी पार्टी की छवियों को बरकरार कर रहे हैं, जिस तरीके से अपनी पार्टी की छवि को एक बेहतर ढंग से एक मजबूत नेता के तौर पर पेश कर रहे हैं, आने वाले दिनों में तेजस्वी यादव को जी हां बिहार के मुख्यमंत्री के रूप में आप देख सकते हैं। लेकिन जातीय जनगणना पर पक्ष और विपक्ष की सहमति मिलने के बाद में क्या कुछ होता है, कितनी चीजें बदल सकती हैं, इसके बारे में आपको विस्तार से हमने बताया। जातीय जनगणना पक्ष और विपक्ष के दोनों की सहमति है, लेकिन बीजेपी यानी भारतीय जनता पार्टी की सहमति न मिलने के कारण इसे शुरुआत नहीं किया जा रहा। अगली बड़ी और मुख्य समाचार की ओर बढ़ते हैं, जिसे जानना आप सभी को बेहद जरूरी होगा। बात करें नीतीश कुमार की, तो माननीय नीतीश कुमार जी द्वारा एक बड़ी बात कही गई है। जी हां, आपको बता दें कि जेडीयू की ओर से अब बीजेपी से भी मांग की जा रही है कि वो जातीय जनगणना करें, लेकिन बड़ा सवाल बिहार में ये हो रहा है कि अगर जातीय जनगणना बीजेपी के लोग अलाउड नहीं करते हैं तो क्या एनडीए में से जेडीयू अलग हो जाएगी और जेडीयू के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार क्या अपनी इस्तीफा सौंप देंगे? क्योंकि बिहार में ये भी चर्चाएं चरम पर हैं कि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अपने विचारधारा के साथ समझौता करेंगे बीजेपी के साथ, या फिर अपने विचारधारा को प्रकट कर और अपने पार्टी की सरकार बनाएंगे। यह तमाम प्रकार की बातें काफी तेज हो गई हैं। लेकिन अगर एनडीए से जेडीयू अलग होती है तो सत्ता में दरअसल आपको बता दें कि आरजेडी को आने से कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि बिहार के अंदर सबसे बड़ी पार्टी जेडीयू है और आपको बता दें आरजेडी है, और आरजेडी यानी राष्ट्रीय जनता दल के पास काफी सीटें हैं। राष्ट्रीय जनता दल अपनी संपूर्ण बहुमत के साथ सरकार बना सकती है अगर जेडीयू बीजेपी से अलग होती है तो, और मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव बन सकते हैं। हालांकि जेडीयू के तमाम आपको बता दें सांसदों ने amit shah से मुलाकात की है और संसदीय दल के नेता ललन सिंह की भी मुलाकात बताई जाती है कि बहुत जल्दी होगा। ललन सिंह जेडीयू के अब अध्यक्ष बन चुके हैं, सारी कमान जेडीयू के ललन सिंह के पास है, तो ललन सिंह भी बहुत ही जल्दी बीजेपी के तमाम वरिष्ठ नेताओं से मुलाकात करेंगे और जातीय जनगणना बिहार में जो एक बड़ी समस्या बनी हुई है, पक्ष और विपक्ष की दोनों की मांग है, उस पर सहमति मांगने की कोशिश की जाएगी। लेकिन आपको बता दें कि अगर समझौता नीतीश कुमार अपने विचारधारा के साथ करते हैं तो बिहार में क्या छवि और ज्यादा खराब हो जाएगी या को जो भी कुछ आपको हम विस्तार से बताते रहेंगे, लेकिन आने वाले समयों का आपको भी इंतजार करने की बेहद जरूरी है। अगली बड़ी खबर की ओर बढ़ते हैं। बिहार में पंचायत चुनाव की कवायद तेज कर दी गई है।
बड़े पैमाने पर लोगों को बिहार के पंचायत चुनाव की तारीखों का ऐलान का बेसब्री से इंतजार है। सभी लोगों की निगाहें बिहार के पंचायत चुनाव पर है, क्योंकि पंचायत चुनाव के प्रतिनिधियों का कार्यकाल 15 अगस्त सॉरी 15 जून 2021 को समाप्त हो गया है। और बताया जाता था कि आने वाले अगस्त महीनों में, आगामी अगस्त महीनों में पंचायत चुनाव शुरू हो जाएगा, लेकिन अगस्त महीने शुरू हो गए हैं, लेकिन अभी तक किसी भी प्रकार की बड़ी जानकारी निकलकर सामने नहीं आई है। लेकिन आपको बताते हैं एक बड़ी खबर, बिहार पंचायत चुनाव को कराने के लिए दरअसल राज्य निर्वाचन विभाग ने जिला के तमाम डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट यानी डीएम से बातचीत की है। ऑनलाइन चली इस मीटिंग के दरमियान इस बात पर चर्चा की गई कि बिहार का पंचायत चुनाव किस तरीके से कराया जाए। बिहार का पंचायत चुनाव बिहार में एक बड़ी समस्या बना हुआ है, जो कोरोना की दूसरी वेव के कारण बढ़ती कोरोना की महामारी को देखते हुए नहीं कराया गया और बिहार का पंचायत चुनाव टाल दिया गया। लेकिन बिहार का पंचायत चुनाव टाले जाने के बाद में बाढ़ की बड़ी आपदा ने बिहार को झकझोर कर रख दिया और आयोग के द्वारा इस बात की जानकारी दी गई कि बाढ़ जैसे बड़े आपदा के अंदर बिहार में पंचायत चुनाव कराना उचित नहीं है, जिसको मद्देनजर रखते हुए इस बार बिहार में पंचायत चुनाव बड़े पैमाने पर जो कराने थे अब इसको टाला जाएगा, यानी कुछ और समय लिया जाएगा, अगस्त में नहीं कराया जाएगा। सितंबर और अक्टूबर के महीनों में इस चुनाव को कराने की प्रक्रियाएं शुरू हो सकती हैं। सितंबर और अक्टूबर के महीनों में बिहार का पंचायत चुनाव कराया जा सकता है। यह बेहद बड़ी और महत्वपूर्ण खबर निकलकर सामने आ रही है। अगली बड़ी खबर की ओर बढ़ते हैं। बात करें बीजेपी की, तो बीजेपी यानी भारतीय जनता पार्टी उत्तर प्रदेश को उत्तम प्रदेश बनाने का दावा कर रही है। उत्तम प्रदेश योगी आदित्यनाथ के कार्यकाल में, योगी आदित्यनाथ ने पांच साल के इन कार्यकाल के अंदर क्या कुछ किया है, यह विपक्ष लगातार हमले कर कर बोल रहा है। विपक्ष ने यह बड़ी बात कही कि जिस तरीके से योगी आदित्यनाथ ने पांच सालों के अंदर तमाम प्रकार की योजनाओं का नाम चेंज किया है, तमाम शहरों का नाम चेंज किया है, तमाम सड़कों का नाम चेंज किया है, लेकिन कुछ नहीं किया तो वो है विकास। उत्तर प्रदेश को उत्तम प्रदेश नहीं बल्कि उत्तर प्रदेश को बेहद बेकार प्रदेश बनाने की कोशिश हुई है। लेकिन बीजेपी के लोग अब इस बात के दम भर रहे हैं कि आने वाले दिनों में 403 विधानसभा की सीटों में 400 से ज्यादा, जी हाँ, यानी बहुत ही कम आपको बता दें कि सीटें लोगों को नसीब होंगी और आउट कर दिया जाएगा। लेकिन आपको क्या लगता है, आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। 300 से ज्यादा सीटें आने की बीजेपी एक बार फिर से दावे पेश कर रही है और इसके ऊपर आपकी प्रतिक्रियाओं का हमें इंतजार रहेगा। आप कमेंट करके इसकी जानकारी साझा कर सकते हैं। अगली बड़ी खबर की ओर बढ़ते हैं। जी हां, आपको बता दें कि कोरोना के दौर में और कोरोना यानी लॉकडाउन के कोरोना के दूसरी वेव के अंदर बिहार समेत सभी प्रदेशों के स्कूल और कॉलेज बंद रहे। बच्चों के भविष्य का सबसे बड़ा स्थल माने जाने वाले स्कूल बंद रहने के कारण लोगों को भारी तकलीफों का सामना करना पड़ा। स्कूल बंद हैं, स्कूल के बंद किए जाने के बाद में अब इस बात की चर्चाएं चल रही हैं कि स्कूल कब खुलेगा। लेकिन अब सरकार अगस्त महीनों में कुछ नए नियम और प्रोटोकॉल के हिसाब से सरकार एक बार फिर से चालू कर सकती है। हालांकि जब भी इसके बारे में विस्तार से कोई भी जानकारियां आएगी तो हम आपको विस्तार से बताएंगे कि किन किन नियमों के साथ सरकार ने इस बार पंच आपको बता दें कि स्कूलों को खोलने का निर्देश दिया है। स्कूल किस तरीके से किन नियमों के फॉलो करेंगे, बच्चों को किस तरीके से आ-, आने के लिए स्कूल में बताया जाएगा, इन तमाम जानकारियों को हम साझा करेंगे। लेकिन अगस्त महीनों में स्कूल और कॉलेजों को खोलने का सरकार का दिशा निर्देश आ सकता है। जो भी प्रोटोकॉल होगा वो आपको सबसे पहले यहीं पर बताई जाएगी। आज के लिए इतना ही। आप हमारे साथ बने रहेगा, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।